ये कहानी पूरी तरह से कालपनिक है लेकिन इसमें बताएगे सारे इन्फॉर्मेशन सत प्रतिसत सच है कोरोना वाइरस ये कोई नया वाइरस नहीं है ये एक ऐसी वाइरस की फैमिली है जिसके कारण आपको मामुली जुखाम से लेकर सार्स तथा सिवर एक्यूट रिस्पेरिटरी सिंड्रम तक हो सकता है और ये वाइरस इतनी तेजी से अपने आपको बदल सकता है कि आप सोच भी नहीं सकते और इसी वाइरस फैमिली का एक म्यूटेट फार्सन सामने आया है 2019 में चाइना के वहान सहर में जिसका नाम दिया गया है सार्स कोरोना वाइरस टू और इसके कारण जो बिमारी हो रहा है उसे कोविट नाइंटीन का नाम दिया गया है खुज़त मुझे ये बात पता तो था लेकिन फिर भी मैं अपनी साथ दिन का चाइना का ट्रिप करके घर लोट रहा था मुझे लगा था मैं वहान तो नहीं जा रहा हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं बहुत खुश था घर पे दादा जी अकेले था ममी पापा कुछ दिनों के लिए मौसी के घर गए होते मेरे और मेरे दादा जी के बॉंड बहुत स्ट्रॉंग था खुच भी हो मैं सबसे पहले दादा जी से से शेयर करता था वो मेरे दादा जी कम दोस्त ज़्यादा थे घर जाकर मैंने दादा जी से अपने पूरे ट्रिप के बारे में सारी कहानिया सुनाने लगा कहां-कहां घूमा, क्या-क्या किया, सब कुछ पहले दो दिन तक तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था लेकिन तीसरे दिन सुभा से मेरा तबलियत थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था मुझे लगा कि कुछ दिन पहले ही ट्रिप से आया हूँ इसलिए उसका आफ्टर एफेक्ट हो रहा है साइट सामको मुझे बुखार चड़ गया ताप मात्रा 101 डिग्री फारेनाइट दिखा रहा था और रात तक वो बढ़कर 103 हो गया दादा जी ने मुझे नॉर्मल बुखार का दवाई देकर सुला दिया अगले दिन सुभा बुखार तो थोड़ा कम हो रहा था लेकिन मेरे नाक महना चालो हो गया था खासी भी हो रही थी और उसके साथ साथ सांस लेने में मुझे थोड़ा धिक्कत हो रहा था दादा जी ने मुझे अपने साथ डॉक्टर के पास ले गए डॉक्टर ने सिंप्टोंस सुनके मुझे टेस्ट करवाने बोला और मुझे से अपने ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में पूछने लगा मैंने बताया कि मैंने चार दिन पहले ही चाइना से ट्रिप करके वापस आया हूँ डॉक्टर ने मुझे बताया उस ट्रिप के दौरान मुझे पदा भी नहीं चला कब वो वाइरस मेरे अंदर चला गया टेस्ट रिपोर्ट में मेरा कोवीड नाइंटीन पॉसिटिव आया हूँ था डॉक्टर का पहले से ही सकता मुझे फॉरन आइसोलेशन वार्ड में एडमिट कर दिया गया तब तक मेरे ममी पापा भी आ चुके थे मुझे अपने घरवाले के साथ मिलने नहीं दिया जा रहा था दो दिन बाद मैंने सुना दादा जी की तबलिद भी थोड़ा ठीक नहीं है उनका भी टेस्ट करवाया गया और उनका भी टेस्ट रिपोर्ट में कोवीड नाइंटीन पॉसिटिव आया मैं तो ठीक हो गया लेकिन डॉक्टर्स मेरे दादा जी को नहीं बचा पाए मेरे लाफ वर्भाई के वज़े से मैंने अपने दादा जी को खो दिया था ये बोज लेकर मुझे अपने पूरी जिन्दगी बिताना था मेरी तरह ये गल्ती आप लोग मत दोहराएगा ये बीमारी बहुत से लोगों के जाने ले चुके है हो सकता है आपका सरीर का इम्मुनिटी पावर आपको बचा ले लेकिन आपके घर के जो बुज़र्ग इंसान है वो साइद इसे जेलना पाएगा इसलिए सतर्क रहिए जितना हो सके घर के अंदर रहने की कोशिस कीजिए एक बात याद रखेगा अगर आपके लापर भाई के वज़र से आपके अपने किसी की भी जान चली जाए तो आप अपने आपको पूरी जिन्दे की माफ नहीं कर पाएगे और अगर आप मेरे चैनल में नए है तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाएगा मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ तो बी सेफ लग्यो